दुनिया भर में आज भी ऐसी कई चीजे रस बनी हुई है जिनका खुलासा भी तक नहीं हो पाया है ऐसा नहीं है कि बग्यानिक इसके बारे में पता नहीं लगाते हैं लेकिन उन्हें सही तरह से सफलता नहीं मिलती है आज हम आपको इस वीडियो में भारत के एक ऐसे रस्मे कुंड के बारे में बदाने जा रहे हैं जिसकी गहराई का पता अस तक बिसे सग की भी नहीं लगा पायें दरसल इस रस्मे कुंड का नाम है भीम कुंड और ये मद्ध परदेश के छतरपुर जिले करीब 70 किलोमेटर दूर बाजना गाउं में इस्थे थे जैसा कि आपको नाम से ही पता चल गया होगा कि इस कुंड का महाभारत काल से जुड़ा है भीम कुंड को लेकर एक बाद प्रजनित है कि महाभारत काल में जब पांडव अग्यात बासपर थे और इधर भटक रहे थे तो उन्हें बहुत जोर की प्यास लगी लेकिन काफी जगा भटकने के बाद उन्हें कहीं पर पानी नहीं मिला ऐसे में भीम ने अपनी गदा से जमीन पर मार कर या कुंड बनाया और अपनी प्यास भुजाई का जाता है कि 40-80 मीटर चोड़ा या कुंड देखने में बिलकुल एक गदा के जैसा है वैसे ये कुंड देखने में तो बिलकुल साधारन सा लगता है लेकिन इसकी खासियत आपको हैरान कर देगी इस कुंड के बारे में कहा जाता है कि जब भी ACI महद्यूप में कोई प्राकिर्थिक आपदा जैसे बाढ़ तुफान सुनामी घट्टे वाली होती है तो कुंड का पानी अप बढ़ने लगता है आपको बता दे कि इस रहसे में कुंड की गहराई प पता करने के लिए 200 मीटर पानी की अंदर तक कैमरा बेजा था लेकिन फिर भी गहराई पता नहीं चल पाई भी कहा जाता है कि इसका पानी कंगा की तरह बिलकुल पवित्र है और यह कभी खराब नहीं होता जबकि आम तोर पर ठैरा हुआ पानी धीरे-धीरे खराब होने ल भी भी जारी है तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसे लगी अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और इसी तरह की जानकारी को पाते रहने के लिए इस चैनल को एमेजिंग वर्ड के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले